साई कॉलेज के online counselling course video session में uh, इस वीडियो के माध्यम से हम क्लास ट्वेल्थ में बायोलॉजी सब्जेक्ट लिए हुए स्टूडेंट्स को आज एक्सप्लेन करेंगे कि वो ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन लेवल पे अपने सब्जेक्ट्स को कैसे चूज करें। तो बायोलॉजी स्टूडेंट्स आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है uh, क्योंकि हम इस वीडियो में uh, अब आपको BSc Biotechnology, BSc Microbiology और बीएससी प्लेन बायोलॉजी के बारे में जानकारी देंगे। इनमें सब्जेक्ट्स क्या पढ़ाए जाएंगे उसके बारे में जानकारी देंगे और इन कोर्सेज को करने के बाद जॉब प्रोस्पेक्ट्स क्या हैं उसके बारे में भी जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को देखकर आप इन तीनों में से क्या सब्जेक्ट चूज करना है ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये मैं आपको जानकारी दूं उससे पहले मैं आपको Sai College Bhilai के बारे में संक्षिप्त में जानकारी देना चाहूंगा। Sai College Bhilai एक 15 इयर्स ओल्ड कॉलेज है जो 15 साल की लेगेसी कैरी करता है। हमारे सभी डिपार्टमेंट्स में, चाहे वो साइंस डिपार्टमेंट हो चाहे अन्य कोई डिपार्टमेंट हो, उसमें क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस टीचर्स हैं और हमारी सभी labs biotechnology, microbiology, botany, zoology, chemistry, सभी लैब्स बहुत ही वेल इक्विप्ड हैं और यूनिवर्सिटी नॉर्म्स के हिसाब से, यूनिवर्सिटी सिलेबस के हिसाब से इक्विप्ड हैं। साई कॉलेज की जो लाइब्रेरी है वो स्टूडेंट्स में बहुत पॉपुलर है because हमारे किसी भी कोर्स के किसी भी स्टूडेंट को तीन साल तक बुक्स नहीं खरीदनी पड़ती। कॉलेज की लाइब्रेरी इतनी स्ट्रांग है कि वो हर स्टूडेंट को at a time six to seven books issue करके आ, करती है और स्टूडेंट्स उन बुक्स को अनलिमिटेड पीरियड के लिए अपने पास रख सकते हैं। हमारी लाइब्रेरी में जीरो फाइन सिस्टम है। हमारी लाइब्रेरी कोई भी फाइन चार्ज नहीं करती बच्चों से, इसीलिए साई कॉलेज की लाइब्रेरी स्टूडेंट्स में बहुत पॉपुलर है। इसके अलावा हर साल साई कॉलेज के कई स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी की टॉप टेन मेरिट लिस्ट में अपना स्थान प्राप्त करते हैं। जिस उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए 2018-2019 में साई कॉलेज के 10 स्टूडेंट्स ने यूनिवर्सिटी की मेरिट लिस्ट में अपना स्थान प्राप्त किया। आप स्क्रीन पे उन बच्चों की फोटोग्राफ्स देख रहे हैं। मुख्यतः बीसीए और डीसीए जैसे कोर्सेज में रैंक वन साई कॉलेज के स्टूडेंट्स ने प्राप्त किया था। इसके अलावा वर्तमान में जो कॉलेज हमारा है वो हेमचंद यादव यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। इससे पहले कॉलेज पंडित रविशंकर शुक्ला यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड था और तब जब कॉलेज की रैंकिंग हुई थी तो साई कॉलेज को जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनमें फोर्थ बेस्ट कॉलेज डिक्लेयर किया गया था। स्क्रीन पे आप उस समय जो हमें प्रमाण पत्र मिला था, जो सर्टिफिकेट मिला था और जो लेटर मिला था यूनिवर्सिटी से, वो आप देख रहे हैं। स्टूडेंट्स, अब मैं आपको एक एक करके BSc Biotechnology, BSc Microbiology और बीएससी प्लेन बायोलॉजी के बारे में समझाऊंगा। सबसे पहले बीएससी बायोटेक्नोलॉजी। आज जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अच्छा कोर्स बायोलॉजी स्टूडेंट्स के लिए बीएससी बायोटेक्नोलॉजी है।
बीएससी बायोटेक्नोलॉजी में हम सब्जेक्ट्स क्या-क्या पढ़ेंगे वो आप पहले समझें। बीएससी बायोटेक्नोलॉजी में जो फाउंडेशन कोर्स होता है हिंदी, इंग्लिश और एनवायरमेंटल स्टडीज, उसके अलावा जो मेन सब्जेक्ट्स आप पढ़ेंगे वो है केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, ज़ूलॉजी या बॉटनी। इसमें एक आपको ऑप्शन रहेगा कि आप ज़ूलॉजी या बॉटनी में से कोई एक सब्जेक्ट का चयन करें। हम दोनों ऑप्शन स्टूडेंट्स को देते हैं, इसीलिए आपके पास दो ऑप्शंस बनेंगे। पहला ऑप्शन केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, ज़ूलॉजी और दूसरा ऑप्शन केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, बॉटनी। यहां ये बताना फिर से जरूरी है कि साई कॉलेज एक ऐसा कॉलेज है जहां वो स्टूडेंट्स को दोनों विकल्प देता है। वो हम फोर्स नहीं करते किसी स्टूडेंट को कि आपको ज़ूलॉजी ही पढ़ना होगा या बॉटनी ही पढ़ना होगा। हम आपको दोनों ऑप्शंस देंगे, आप चूज कर सकते हैं कि आपको बायोटेक के साथ ज़ूलॉजी पढ़ना है या बॉटनी पढ़ना है। बीएससी बायोटेक्नोलॉजी तीन साल का कोर्स है और इसको कंप्लीट करने के बाद जॉब्स कहाँ कहाँ मिलेंगी, ये एक जनरल क्वेश्चन हर स्टूडेंट का रहता है। तो मैं आपको बता दूं कि बीएससी बायोटेक्नोलॉजी करने के बाद आप आगे पढ़ना चाहें तो आप एमएससी बायोटेक्नोलॉजी भी कर सकते हैं, जो अगेन साई कॉलेज में अवेलेबल है कोर्स। इसके अलावा अगर आप जॉब करना चाहें तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस खुले होते हैं, जिसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में अलग-अलग कंपनीज में जॉब्स मिलती हैं, गवर्नमेंट लैब्स में आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जॉब्स मिल सकती हैं, एकेडमिक जॉब्स आप कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में आ, कर सकते हैं। इसके अलावा क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल की जॉब्स मिलती हैं अलग-अलग इंडस्ट्रीज में, क्लिनिकल रिसर्च की जॉब्स होती हैं। जितने भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज हैं वहां बायोटेक्नोलॉजिस्ट की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। बिवरेज इंडस्ट्रीज में बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। अलग-अलग टिश्यू कल्चर लैब्स में भी बहुत सारी जॉब्स बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए हमेशा ओपन रहती हैं। तो स्टूडेंट्स, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी आपकी फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए हमारे हिसाब से, अगर आप बायो स्टूडेंट हैं और अपना बायोलॉजी के सब्जेक्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो। अगर कोई स्टूडेंट बीएससी बायोटेक नहीं करना चाहता तो उसके पास दो और विकल्प हैं। पहला, सेकंड विकल्प जो है वो है बीएससी माइक्रोबायोलॉजी। अब बीएससी माइक्रोबायोलॉजी में भी इंग्लिश हिंदी जो फाउंडेशन कोर्स के अंतर्गत आएगा और एनवायरमेंटल स्टडीज के अलावा जो स्टूडेंट जो मेन सब्जेक्ट्स रहेंगे वो रहेंगे केमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, ज़ूलॉजी या बॉटनी। इसमें भी आपके पास दो ऑप्शंस रहेंगे, केमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, ज़ूलॉजी या केमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, बॉटनी। यहाँ पे भी हम साई कॉलेज में आपको दोनों ऑप्शंस का विकल्प देंगे कि आप ज़ूलॉजी के साथ माइक्रोबायोलॉजी पढ़ना चाहें या बॉटनी के साथ माइक्रोबायोलॉजी पढ़ना चाहें। बीएससी माइक्रोबायोलॉजी करने के बाद अगेन आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप बीएस एमएससी माइक्रोबायोलॉजी में करना चाहें या एमएससी बायोटेक्नोलॉजी में भी कर सकते हैं। बीएससी माइक्रोबायोलॉजी करने के बाद अगर आप जॉब करना चाहेंगे तो आपको रिसर्च असिस्टेंट की जॉब्स मिलती हैं अलग-अलग लैब्स में, या माइक्रोबायोलॉजिस्ट की जॉब्स ओपन रहती हैं बीएससी माइक्रोबायोलॉजी वालों के लिए, या साइंटिफिक लैब टेक्नीशियंस के रूप में आप काम कर सकते हैं। अलग-अलग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में जॉब्स ओपन होती हैं, फूड इंडस्ट्रीज, बेवरेज इंडस्ट्रीज और रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस में बीएससी माइक्रोबायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए जॉब्स ओपन रहती हैं।
ये एक सेकेंड ऑप्शन होना चाहिए आपका बीएससी बायोटेक्नोलॉजी के बाद जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से। कुछ स्टूडेंट्स जो दोनों बीएससी बायोटेक्नोलॉजी और बीएससी माइक्रोबायोलॉजी नहीं करना चाहते, उनके लिए एक तीसरा ऑप्शन है बीएससी प्लेन बायोलॉजी। इसको स्टूडेंट्स बीएससी बायोलॉजी भी कहते हैं, बीएससी प्लेन बायोलॉजी भी कहते हैं। बीएससी बायोलॉजी में फाउंडेशन कोर्स के इंग्लिश, हिंदी और एनवायरमेंटल स्टडीज के अलावा जो मेन सब्जेक्ट्स आप पढ़ेंगे वो है केमिस्ट्री, जूलॉजी और बॉटनी। इसमें एक ही ऑप्शन होता है chemistry, zoology and botany. Generally वो स्टूडेंट्स बीएससी बायोलॉजी करते हैं जो अपना करियर एज ए टीचर बनाना चाहते हैं एमएससी केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी करके। इसका अर्थ यह है कि बीएससी प्लेन बायोलॉजी करने के बाद जो स्टूडेंट्स एमएससी करना चाहते हैं केमिस्ट्री में, जूलॉजी में या बॉटनी में, और टीचिंग लाइन में, स्कूल्स में या कॉलेजेस में अपने आप को एज ए टीचर अपना भविष्य देखते हैं, उनके लिए बीएससी बायोलॉजी एक विकल्प हो सकता है। स्टूडेंट्स, ये तीनों ऑप्शंस के बारे में हमने आपको बताया, पर हमारे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से जो फर्स्ट ऑप्शन होना चाहिए आपके लिए वो है बीएससी बायोटेक्नोलॉजी, सेकंड चॉइस आपकी होनी चाहिए बीएससी माइक्रोबायोलॉजी और थर्ड चॉइस होनी चाहिए बीएससी प्लेन बायोलॉजी। ये जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से करंट सिनेरियो जो है उसके हिसाब से हम आपको सुझाव दे रहे हैं। बीएससी के बारे में अन्य कोई भी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। बीएससी, हमें बीएससी लिखकर व्हाट्सएप करें nine nine seven seven zero zero two zero one four पर, या हमें आप कॉल कर सकते हैं seven zero two four double eight six double nine six पर। हम आपके सभी क्वेरीज को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। साई कॉलेज सेक्टर 6 भिलाई में है और हमारे कोर्सेज के बारे में और जानकारी के लिए और एडमिशन के बारे में जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.saicollege.org पर भी विजिट कर सकते हैं। Thank you.